जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya Classes. आज का हमारा टॉपिक है B A programme 1st year semester first का। आज का ये जो टॉपिक है ये Political theory का है। जी हाँ, राजनीतिक सिद्धांत का। ये यूनिट वन का चैप्टर सेकंड है, दूसरा चैप्टर है यूनिट वन का। इससे पहले हमारी एक और वीडियो आ चुकी है जिसमें हमने राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ, उसके विषय क्षेत्रों पर चर्चा करी है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए और, और उसको वॉच कीजिए। जब तक वो नहीं देखोगे ये चैप्टर समझ में नहीं आने वाला। तो आइए अब हम शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूं कि इस पूरी बुक में सिर्फ पांच या छह क्वेश्चन ही हैं, मतलब पूरी बुक के पांच या छह क्वेश्चन की वीडियो ही हम इस चैनल पे लेके आएंगे और पूरे कोर्स उन्हीं पांच छह क्वेश्चनों में हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। राजनीतिक सिद्धांत। सबसे पहले हमें यहाँ पे राजनीतिक का अर्थ पता होना चाहिए, जो कि हमने पहले वीडियो में बताया था। राजनीति अर्थात राज्य पे शासन करने की नीति को राजनीति कहा जाता है, या फिर जिस नीति के द्वारा राज्य पे शासन किया जाता है उसी को ही राजनीति कहा जाता है। तो सिद्धांत का हमने अर्थ भी पहले वीडियो में जाना था। सिद्धांत का अर्थ होता है चिंतन करना, चिंता करना, समझना, समस्या का समाधान करना, किसी विषय पे गंभीर रूप से सोचना। अर्थात इसका भी अर्थ हमने पहले वीडियो में देख लिया था। तो राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ होता है कि राजनीतिक की विभिन्न इकाइयों का अध्ययन करना, जैसे स्वतंत्रता, समानता, मौलिक अधिकार, धर्मनिरपेक्षता, न्याय, जो कि हमने पहले वीडियो में काफी अच्छी तरह इसको देख लिया था। आज हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत की प्राकृतिक और महत्व। जी हाँ, राजनीतिक सिद्धांत की प्राकृतिक एवं महत्व क्या है। अगर आपने पहले वीडियो देखा है और आप इसके क्वेश्चनों को पढ़ते हो तो काफी आसान शब्दों में आपको ये चैप्टर काफी इजीली समझ में आ जाएगा। तो अब हम बात करते हैं भाई राजनीतिक सिद्धांत की प्राकृतिक और महत्व क्या है कि राजनीतिक सिद्धांत समय के साथ साथ राजनीतिक में परिवर्तन आया। जी हाँ, जैसे पुराने समय में जब राजाओं का काल होता था, दूसरी तीसरी शताब्दी होती थी, या फिर अरस्तु के काल से, प्लेटो के काल से, चंद्रगुप्त मौर्य के काल से और अभी मुगलों के काल तक राजनीतिक में समय के साथ साथ परिवर्तन आया है। फिर प्रथम विश्व युद्ध हुआ, फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ। तो जो, जो कंडीशन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में थी वो सेकंड वर्ल्ड वॉर में, उसमें भी राजनीतिक में परिवर्तन आया। अर्थात हम कह सकते हैं कि समय के साथ साथ राजनीतिक के क्षेत्रों में काफी परिवर्तन आया। शुरू में राजनीतिक का अर्थ केवल क्या था कि भाई लोगों पर शासन करना और कानूनों का निर्माण करना, परंतु आज के समय में राजनीतिक का क्षेत्र क्या है, शासन करना, कानूनों का निर्माण करने के साथ साथ कल्याणकारी राज्य भी करना, समाज में जो पिछड़े वर्ग हैं उनका विकास करना, विदेशी संबंधों को स्थापित करना, शांति स्थापना करना, वो सभी चीजें आते हैं जो कि हमने पहले वीडियो में पढ़ लिया था। आज हम बात करते हैं समय के साथ साथ राजनीतिक में वृद्धि हुई है।
मतलब अध्ययन कोश में वृद्धि। भाई पुराने समय में जो राजनीतिक थी और आज के समय में जो राजनीतिक है उसके क्षेत्र में काफ़ी वृद्धि हुई है। पुराने समय के राजनीतिक में जैसे अरस्तु के काल में हो गया, प्लेटो के काल में हो गया, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, उस टाइम की राजनीति केवल और केवल राज्य पे शासन करने तथा राज्य की सुरक्षा से संबंधित और राज्य पे कानून व्यवस्था से संबंधित थी। परंतु समय के साथ साथ आज राज्य पे शासन के अतिरिक्त भी हो चुकी है, जैसे लोगों की इच्छाओं की पूर्ति करना, लोगों में समानता, स्वतंत्रता, कानून प्रदान करना, लोगों को अधिकार प्रदान करना। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि समय के साथ साथ राजनीतिक में वृद्धि हुई है, अर्थात राजनीतिक कोष के अध्ययन में वृद्धि, राजनीति के क्षेत्र में वृद्धि हुई है। इसी के साथ साथ जैसे हमने इतिहास में राजनीति की ग्रंथों का अध्ययन करा तो हमें पता चला कि राजनीतिक अपने अपने समय में राजनीति का धीरे धीरे विस्तार होना शुरू हो गया। तो आपको पहला पॉइंट शायद समझ में आ गया है। इसके बाद हम बात करते हैं कथ्य के चिंतन से आरंभ। जैसे कि मैंने पहली वीडियो में भी बताया था कि राजनीति का आरंभ क्यों हुआ। राजनीति का आरंभ तब हुआ जब मानव समाज एक साथ रहना शुरू हो गया था, जब वाद विवाद होने शुरू हो गए थे। जैसे उदाहरण के लिए मैं यहाँ आपको बताता हूँ कि अगर आपके परिवार में दो छोटे बच्चे हैं और वो आपस में फाइट करते हैं तो वो उनकी मम्मी या फिर पापा आते हैं उनकी फाइट को छुड़ाने के लिए। तो फिर एक बच्चा पापा को ये बोलता है, पापा पापा इसने ऐसे करा, या एक बच्चा मम्मी को ये बोलता है, मम्मी पहले इसने ऐसे करा। फिर दूसरे बच्चे से भी मम्मी पूछती है, आप भी बताओ क्या बात हुई थी। जब दोनों से पूछने के बाद मम्मी अपनी अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके ये सोचती है, अच्छा पहले इसने ऐसे करा तब इसने ऐसे करा, अर्थात सोचने के लिए। तो राजनीतिक सिद्धांत में भी यही होता है, जब समाज की उत्पत्ति होनी शुरू हुई तो समाज में वाद विवाद शुरू हो गया। इसी वाद विवाद को सुलझाने के लिए राजनीति का जन्म हुआ। तो हम कह सकते हैं कि कथ्य के चिंतन से आरंभ, अर्थात समाज में जब समूहों का एकाकृत होना शुरू हो गया तो समस्या उत्पन्न हुई और उसी समस्या को सम, समझाने और सुलझाने के लिए राजनीति का जन्म हुआ। तो यहाँ पे है समस्या को समझना। राजनीति का सबसे पहला कार्य क्या है भाई, जोन सी समस्या है, जैसे आज के समय में भारत में अगर कोई भी समस्या आती है, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन की समस्या आई थी, तो इसका सोल्यूशन किसने करा था? हम लोगों ने करा था? नहीं, ये राजनीतिक रूप से सरकार के द्वारा जगह जगह पे क्वारंटाइन कर मतलब क्षेत्र बनाए गए थे, मेडिसिन बांटी गई थी, इंजेक्शन लगाए गए थे। अर्थात राजनीतिक का अर्थ क्या होता है कि कोई भी अगर समाज में समस्या उत्पन्न हुई है तो समस्या को समझना और समझ समस्या को समझने के साथ साथ उस समस्या का समाधान किस प्रकार से, किस रूप में उचित होगा वह करना। तो शायद अब आपको समझ में आ रहा है कि कोई भी समस्या उत्पन्न होती है तो उसको समस्या को समझना और समझने के बाद उस समस्या का सॉल्यूशन किस प्रकार से करें। जैसे अभी बहुत सारे प्रकार थे भाई, सिंपल सी बात है, भारत में भी कोविड आया, अमेरिका में भी आया, इंग्लैंड में भी आया, विश्व के अनेक देशों में आया। तो जिस हिसाब से भारत ने उस समस्या का समाधान करने की कोशिश करी, यूरोपियन कंट्री ने शायद उस हिसाब से नहीं करा, क्वारंटाइन नहीं करे, होम आइसोलेशन नहीं करा, तो शायद वहाँ पे ज़्यादा घातक रूप हो गया। तो मैं यहाँ पे कहने ये चाहता हूँ कि बहुत सारे विकल्प होते हैं उस समस्या से फाइट करने के लिए, लेकिन उस समस्या के लिए सबसे बेस्ट विकल्प कौन सा है, उसको दर्शन के साथ साथ उस उस विषय के द्वारा समस्या को सुलझाना। अब हम बात करते हैं तथ्यों की कि राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति और सिद्धांत और उसके महत्व में तथ्य क्या होते हैं। भाई अगर कोई भी समस्या होती है, पहले उसकी व्याख्या करना कि भाई ये समस्या क्यों उत्पन्न हो रही है, या कोई भी समाज से संबंधित कोई भी विषय होता है तो उस विषय की व्याख्या की जाती है राजनीतिक सिद्धांत में, उस विषय का वर्णन किया जाता है, फिर कुछ राजनीतिक चिंतनों के द्वारा उसका विश्लेषण किया जाता है। तो यहाँ पे ये बताया गया है अगर कोई भी समस्या होएगी या तो उस समस्या की व्याख्या की जाएगी, जब तक किसी समस्या के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी नहीं होएगी तब तक कोई भी सरकार, कोई भी राजनीतिक पार्टी उस समस्या का निदान नहीं कर सकती। समस्या का वर्णन करना, व्याख्या करना, विश्लेषण करना, उसके बाद उस उस समस्या की समीक्षा करना और फिर छानबीन करना कि ये समस्या क्यों उत्पन्न हो रही है। जैसे भारत में एक समस्या है गरीबी की समस्या, बेरोजगारी की समस्या। तो भाई बेरोजगारी क्या होती है पहले उसकी व्याख्या की जाए, फिर बेरोजगारी के कितने प्रकार होते हैं उसकी व्याख्या की जाए, फिर उसका विश्लेषण क्या है, बेरोजगारी का रीज़न क्या हो रहा है, क्यों बेरोजगारी उत्पन्न हो रही है। शायद हमारे जो जो स्कूलों में कोर्सेज होते हैं या जो हाथ का हुनर ये उसकी समस्या है, या फिर भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है, या फिर सरकार अपने कार्यों को पूर्ण रूप से नहीं कर पा रही है, है ना, तो उसका विश्लेषण करना, फिर उस विश्लेषण के बाद एक कमेटी का निर्माण करना और वो उस कमेटी के द्वारा उस मतलब वो इम्प्लीमेंट करवाना, उसके बाद समय समय पे छानबीन करना। तो राजनीतिक सिद्धांत में हम तथ्यों की व्याख्या करते हैं, वर्णन करते हैं, विश्लेषण करते हैं, समीक्षा करते हैं और छानबीन करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो पे कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। इसी के साथ साथ अगर आपने पहला पहला पार्ट इसका नहीं देखा है चैप्टर फर्स्ट, तो चैनल के प्लेलिस्ट में आप चाहो तो देख सकते हो। अब हम बात करते हैं इसके आगे की, बस थोड़ा सा और है, समाप्त हो जाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पे बताया हुआ है राजनीतिक सिद्धांत। जी हाँ, राजनीतिक सिद्धांत के विभिन्न संदर्भ में अगर हम बात करें तो इस वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि भाई राजनीतिक सिद्धांत का ऐतिहासिक संदर्भ, इसी के साथ साथ राजनीतिक सिद्धांत का वैज्ञानिक संदर्भ और इसी के साथ साथ राजनीतिक सिद्धांत का दर्शन के रूप में संदर्भ क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। अगर हम राजनीतिक सिद्धांत के ऐतिहासिक संदर्भ की बात करते हैं कि इतिहास काल में राजनीतिक किस प्रकार से की जाती थी या फिर इतिहास काल में राजनीति के ऊपर क्या अध्ययन किया जाता था, तो भाई सिंपल सा आंसर है, ऐतिहासिक समय में राज्य का अध्ययन किया जाता था सिर्फ और सिर्फ कि राज्य का भूत क्या है, राज्य का वर्तमान क्या है और राज्य का भविष्य क्या होने वाला है। इसी के साथ साथ सरकार का अध्ययन भी किया जाता था। अगर राजनीतिक सिद्धांत के ऐतिहासिक संदर्भ की हम बात करते हैं तो उसमें हम राज्य के अध्ययन की बात करते हैं कि राज्य का इतिहास किस प्रकार था। जैसे भारत की अगर हम बात करें तो भारत के इतिहास में किन किन राजनीतिक तत्वों का महत्वपूर्ण भूमिका है, या भारत के इतिहास में पहले राजाओं का काल आया, फिर सुल्तानों का आया, फिर अंग्रेजों का आया, आज हम स्वतंत्र भारत हैं। तो इतिहास क्या है, भारत का इतिहास क्या था, उसका उसका भूतकाल क्या था, उसका अध्ययन किया जाता है। उसके साथ साथ हम वर्तमान का अध्ययन करते हैं कि भाई आज अगर मुझे भारत की राजनीति को समझना है तो भारत के प्रधानमंत्री को या फिर भारत की सरकार को भी समझना पड़ेगा, तभी मैं भारत को समझ पाऊंगा कि भारत का राज्य किस प्रकार का है। आज भारत के राज्य का अगर मुझे समझना है तो भारत के राजनीतिक स्थिति को भी समझना होगा। इसी के साथ साथ अगर भारत इसी कार इसी प्रकार से कार्य करता रहा तो एक दिन ये आएगा कि भारत वर्ल्ड की टॉप थ्री सुपर पावर्स में से एक हो जाएगा, जो कि अभी टॉप फाइव में आ चुका है। तो यहाँ पे ये बताया हुआ है कि जो भी एक राजनीतिक नीति अपनाई जाती है तथा सरकार के द्वारा जिस प्रकार की राजनीतिक नीति अपनाई जाती है उस नीति का भविष्य पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। उदाहरण के लिए जैसे मोदी सरकार है, आज मोदी सरकार जब से सरकार में आई है तब से भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भारत की जो वैल्यू थी वो थोड़ी और बढ़ गई है। हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भारत का ओहदा बढ़ना बढ़ना शुरू हो चुका है। अगर ऐसे ही भारत करता रहा तो वो दिन दूर नहीं है कि जब भारत विश्व की टॉप थ्री सुपर पावर में से एक हो जाएगा। तो इसी के साथ साथ हम यहाँ पे सरकार का भी अध्ययन करते हैं। भाई ये सारे पॉइंट है, आप चाहो तो अपने शब्दों में भी उतार सकते हो, जैसे भूत, वर्तमान और भविष्य। राज्य के अध्ययन में अगर हम भूतकाल का अध्ययन करते हैं कि, कि राज्य के इतिहास में किस प्रकार की सरकार थी, सरकार का स्वरूप क्या था, क्या वो लोकतंत्र थी, राजतंत्र थी, साम्यवादी थी, मार्क्सवादी थी, किस प्रकार। और इस वर्तमान में के वर्तमान में राज्य की सर, राज्य का स्वरूप किस प्रकार का है, लोकतंत्र है, सेनावादी है, मार्क्सवादी है, पूंजीवाद है, और इसका भविष्य क्या होगा, आज जो सरकार की नीतियां हो रही है उसका भविष्य पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। इसी के साथ साथ आज वो जो विदेशों से संबंध स्थापित कर रहा है, इन संबंधों से आने वाले टाइम में उस राज्य पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इन सभी चीज़ों का अध्ययन हम करते हैं। साथ ही साथ सरकार का अध्ययन करते हैं, भाई सरकार का कौन सा रूप है, यहाँ पे सरकार का पूंजीवादी रूप है, मार्क्सवादी रूप है, उदारवादी रूप है, समाजवादी रूप है, लोकतंत्रवादी रूप है। आप कुछ भी लिख सकते हो, बट शर्त यह है कि आपको आपके आंसर को कनेक्ट करना पड़ेगा। इसी के साथ ही साथ अब हम बात करते हैं आगे ही। अगर हम इसके वैज्ञानिक संदर्भ में बात करें तो वैज्ञानिक संदर्भ में हम यह पाते हैं कि भाई राजनीति जो होती है ना, राजनीति को अगर हमें समझना है तो एक घटनाक्रम की के साथ समझना पड़ेगा। उदाहरण के लिए जैसे सपोज करते हैं अभी एमसीडी के इलेक्शन होते हैं या फिर एमएलए के इलेक्शन होते हैं या फिर अगर निगम पार्षद के इलेक्शन मीन्स संसदीय के इलेक्शन होते हैं एमपी के। भारत में अगर कोई भी इलेक्शन होते हैं, अगर हम पूरे भारत की बात करते हैं तो अगर यहाँ पे सांसद एमपीओ के इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शन की तारीख से पहले ही न्यूज़ चैनल बता देते हैं कि भाई इस व्यक्ति या फलाना पार्टी के जीतने के ज़्यादा चांस है, या इस पार्टी के जीतने के ज़्यादा चांस है, या इस पार्टी को इतने इसमें से इत, इतने सीटें मिल सकती हैं। तो ये तो वो ये कैसे बता सकते हैं? वो ये इसके वैज्ञानिक अध्ययन करके बता पाते हैं। जी हाँ, राजनीति का वैज्ञानिक अध्ययन करके, जैसे कि उन्होंने इतिहास की घटनाओं को पढ़ा है, उन्होंने समझा तथा घटनाक्रम की व्यवस्था के साथ ही साथ उन्होंने इस पे चर्चा करी। इसी के साथ साथ इसके वैज्ञानिक रूप का भी अध्ययन करा। वैज्ञानिक रूप के अध्ययन के साथ साथ में क्या हुआ, इसी के साथ साथ आज हम बात करते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत में राजनीतिक के वैज्ञानिक संदर्भ के साथ साथ इसी के साथ साथ जब जब वैज्ञानिक घटनाक्रम से व्याख्या की जाएगी, वैज्ञानिक रूप से राजनीति को समझा जाएगा तो उसका विश्लेषण भी वैज्ञानिक रूप से किया जाएगा और उसकी समीक्षा भी वैज्ञानिक रूप से की जाएगी। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि राजनीतिक रूप में राजनीति का वैज्ञानिक संदर्भ का अध्ययन करने का अर्थ है कि भाई पुराने साल के जितने भी पार्टी पार्टियों को सीटें मिली थी, या उस क्षेत्र में जाके हज़ार आदमी से दो हज़ार आदमियों से पूछना कि आप किस पार्टी को जिताना चाहते हो, आंकड़ों को इकट्ठा करना, उन्हीं आंकड़ों को समझना, उन्हीं आंकड़ों की समीक्षा करना, उन्हीं आंकड़ों का विश्लेषण करना, तो ये राजनीतिक का वैज्ञानिक संदर्भ के रूप में अध्ययन होता है। इसी के साथ साथ अगर हम राजनीतिक के दर्शन के संदर्भ के रूप में अध्ययन करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे हम यह यह पाते हैं कि भाई राजनीतिक में हमें किस विधि का कब और कहाँ पे इस्तेमाल करना है।
जी हाँ, अगर कोई समस्या आती है तो उस समस्या को समझने के लिए अनेक प्रकार की विधियाँ होती हैं, परंतु किस विधि के द्वारा उस समस्या को सबसे आसान तरीके से सॉल्व किया जाएगा, इसका हम राजनीति के दर्शन के संदर्भ में अध्ययन करते हैं। साथ ही साथ उस विधि के क्या-क्या उद्देश्य होएगे या क्या-क्या लक्षण होएगे। जैसे सपोज करते हैं कि अगर भारत सरकार ने कोई एक नया कार्यक्रम शुरू करा है, जैसे कि मेक इन इंडिया। जब मेक इन इंडिया को शुरू किया गया था तो यह था कि भाई क्या ये सिर्फ ये विलेज तक सीमित होएगा या फिर गांव तक सीमित होएगा ये, या फिर कहाँ कहाँ तक सीमित होएगा, तो उसके क्या-क्या लक्षण होएगे, उसके क्या-क्या उद्देश्य होएगे। तो इसी प्रकार से सरकार अगर कोई भी नई नीति का निर्माण करती है या कोई न्यू पॉलिसी को लेके आती है तो उस पॉलिसी को किस विधि के द्वारा जनता तक पहुंचाना है उस पर चर्चा की जाती है। साथ ही साथ इसके द्वारा जीवन का मार्गदर्शन तय किया जाता है कि एक कल्याणकारी राज्य को किस प्रकार से विकास किया जाए तथा एक समाज में कल्याणकारी राज्य का निर्माण किस प्रकार से किया जाए, किस प्रकार से लोगों में भेदभाव को समाप्त किया जाए, किस प्रकार लो से लोगों में जो असमानता है, चाहे वो आर्थिक असमानता हो, सामाजिक असमानता हो, धार्मिक असमानता हो, उसको कम किया जाए। इसी के साथ साथ राजनीति के लिए प्रेरणा दी जाए, समय समय पर राजनीतिक में इन्वॉल्व होने के लिए, समय समय पर लोगों को उनको याद दिलाने के लिए कि आप अपने वोट के द्वारा ही समाज में चेंज लेके आ सकते हो। इन सब का अध्ययन हम राजनीतिक के दर्शन में पढ़ते हैं। बस ज़्यादा नहीं है, लास्ट पेज है। इसके बाद हम बात करते हैं भाई आगे की कि भाई राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता तथा उसके महत्व होते क्या है। अगर हम राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता और उसके महत्व की चर्चा करते हैं तो हम यह पाते हैं जो अभी हमने पीछे रीड करा है कि जैसे इसकी सबसे पहली उपयोगिता क्या है। भाई आप अगर राजनीतिक सिद्धांत अगर आप पढ़ते हो तो उसकी क्या विशेषता है, उसमें आप क्या पढ़ते हो। भाई सिंपल सी बात है, अगर आपको राजनीति का अर्थ आता है कि राज्य प्रशासन करने की नीति ही राजनीति है। अगर आपको सिद्धांत का अर्थ आता है, सिद्धांत में बताया हुआ है कि राजनीतिक की विभिन्न इकाइयों का अध्ययन करना, जैसे स्वतंत्रता, समानता, मौलिक अधिकार, धर्म निरपेक्षता, न्याय, समाजवाद इत्यादि। अगर आपको ये दोनों के अर्थ आते हैं तो आपको ये पता है कि इसके महत्व या इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। भाई राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता क्या है कि राज्य और सरकार का अध्ययन किया जाता है इसमें, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूं। इसके साथ साथ नागरिकों के अधिकारों का अध्ययन किया जाता है, ना, नागरिकों के कर्तव्यों का अध्ययन किया जाता है। अगर मुझे भारत को समझना है, भारत की राजनीति को समझना है, तो भारत के संविधान को समझना पड़ेगा। भारत में जो संविधान में मौलिक अधिकार है उनको भी पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ सरकार अगर एक साइड पे संविधान आपको मौलिक अधिकार प्रदान करता है तो दूसरी साइड पे संविधान यह चाहता है कि लोग अपने मौलिक कर्तव्यों को भी अपनाएं, उसको भी पूरा करें।
इसी के साथ साथ राजनीतिक सिद्धांत में यह बताता है कि भाई समुदायों का अध्ययन कर किस प्रकार से होता है, कार्य किस प्रकार से होता है। अर्थात भारत में जो सरकार है वो सरकार अपना कार्य किस प्रकार से करती है। जैसे जैसे एक विधानसभा है, एक लोकसभा है, इसी के साथ साथ सरकार के जो अंग है जैसे कार्यपालिका, न्यायपालिका और और विधानपालिका, इनके कार्य क्या होते हैं, इनका उद्देश्य क्या है, ये किस प्रकार से कार्य करते हैं। इसी के साथ साथ लोकतंत्र की सफलता के लिए राजनीति काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि जब तक लोगों की खुद की भागीदारी नहीं होएगी उनके शासन में, तब तक वहाँ पे शांति, वहाँ पे विकास कभी नहीं आ सकता। इसी के साथ साथ स्वास्थ्य राजनीतिक दलों का निर्माण, मतलब यहाँ पे ये बताया हुआ है कि अगर लोगों के द्वारा खुद चुनी हुई सरकार ही शासन करेगी तो वो स्वास्थ्य राजनीतिक होगी, अर्थात वो असली राजनीति कही जाएगी, असली लोकतंत्र कहा जाएगा। अगर यही हाल चीन में हुआ तो वो चीन आगे बढ़ जाएगा, परंतु चीन में अभी कम्युनिस्ट पार्टी का अधिकार है, वहाँ पे एक ही पार्टी का शासन है, वहाँ पे लोगों के पास और इलेक्शन के समय ऑप्शन नहीं होता। परंतु अगर हम भारतीय राजनीति की बात करें तो आप किस भी आप किसी भी उम्मीदवार को, किसी भी पार्टी को आप खड़ा कर सकते हो, उसको उसको जिता सकते हो। तो यहाँ पे लोगों के द्वारा जो जो चुने हुए प्रतिनिधि अगर वही सरकार में आते हैं तो इसे स्वास्थ्य राजनीति के नाम से जाना जाता है। इसके साथ साथ है, अगर वही व्यक्ति आते हैं जो कि लोगों के द्वारा चुने हुए होते हैं तो वह लोगों की समस्या को समझते होएगी, वह लो, वह लोगों के जो जो बीच में मुख्य प्रॉब्लम्स हैं उनको जानते होएगी और उन्हीं समस्या का समाधान करने की कोशिश करते होएगी। इसीलिए देश की समस्या का अध्ययन या देश की समस्या का समाधान करने का जो उद्देश्य है, जो उसको एक्सप्लेन किया गया है, वो राजनीतिक सिद्धांत में है। इसी के साथ साथ में राजनीतिक जागृति पैदा करने में सहायक। भाई राजनीतिक सिद्धांत में यह भी बताया गया है कि अगर संविधान आपको मौलिक अधिकार प्रदान करता है तो मौलिक कर्तव्य भी है। इसमें यह भी है कि समाज में शांति तभी उत्पन्न हो सकती है कि अगर आप किसी का शोषण ना करो, आप अपने अगर आप अपने अधिकारों का उपयोग कर रहे हो तो आपको यह चाहिए कि आप अपने कर्तव्यों का भी उपयोग करो। इसी के साथ साथ आप समय समय पर अपना वोट प्रदान करो। आजकल बहुत सारे ऐसा यूथ है जो कि वोट देने जाता ही नहीं है। आपको आपके राजनीति राजनीतिक कंडीशन को आपको पता होना चाहिए कि अभी हमारे क्षेत्र से यह उम्मीदवार खड़ा है और इसकी ये योग्यता है, इसका विज़न ये है, इसकी पार्टी ये है। मैं यहाँ पे दावे के साथ दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको यह नहीं पता कि उनके क्षेत्र का एमपी कौन है, उनके क्षेत्र का एमएलए कौन है, उनके क्षेत्र का निगम पार्षद कौन है।
अगर आपको ये सब पता है तो इट मीन्स क्या है कि आपका, आपकी रुचि राजनीतिक में है। इसी के साथ साथ राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता और महत्व में है कि भाई विभिन्न राष्ट्रों के शासन प्रणालियों का ज्ञान कर, कराता है। भाई हमें पता है कि राजनीतिक सिद्धांत में हम राज्य की विभिन्न इकाइयों का अध्ययन करते हैं, राज, राजनीति की साथ ही साथ हमें लोकतंत्र सरकार का अध्ययन है। हमें ये पता है कि भा, भाई भारत में शासन इस प्रकार से, हमें यह भी भी पता है कि चीन में कम्युनिस्ट पार्टी का शासन है। इसी प्रकार से अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पे कभी कभी सैन्यवाद आ जाता है तो कभी लोकतंत्र आ जाता है। वहाँ पे तो ऐसा हाल है कि वहाँ की जनता ने ने जिस सरकार को चुना था वो सरकार में ही नहीं है। तो हम इन सब चीज़ों का अध्ययन करते हैं और यही सब चीज़ राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता और उसके महत्व के पॉइंट हैं। इसी के साथ साथ राजनीतिक विचारधारा के चुनाव में सहायक होती है। भाई अगर आपको राजनीतिक का ज्ञान है, राजनीतिक सिद्धांत का ज्ञान है, तो आप वो ईजिली आपको पता होगा कि भाई मुझे फलाने में फलानी पार्टी को वोट करना है, फलाने व्यक्ति को वोट करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा, आपके कमेंट नहीं आते हैं। इसी के साथ साथ आप इसी के साथ साथ आपके लिए एक खुशखबरी है जो कि इस प्रकार है। हमने यहाँ पे तीन प्रकार के कोर्स प्रोवाइड किए हुए हैं, जैसे कि बेसिक, स्टैंडर्ड और एडवांस। अगर आप बेसिक कोर्स परचेज करते हो तो उसमें पूरी बुक के छः से सात ऐसे क्वेश्चन हैं जिसको इसी प्रकार से आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अगर आप सेकंड कोर्स हमारा परचेज करते हो तो इन छः और पाँच से छः क्वेश्चनों की पूरी की पूरी बुक की वीडियो इसी प्रकार से आपको उनका वीडियो का जो भी लिंक होएगा उसका एक्सेस दे दिया जाएगा। और एडवांस कोर्स में क्या है कि ये दोनों तो उपलब्ध है ही, साथ के साथ आप हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप पे, टेली टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हो और आप अपने क्वेश्चन आंसर हमसे कर सकते हो। साथ ही साथ जिस विषय पे, जिस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हो आने वाले दिनों में, हम उस वीडियो पे, टॉपिक पे वीडियो बना देंगे। और आपके लिए ये जो पीडीएफ नोट्स और जो इन पूरी बुक की वीडियो इसी प्रकार से आपको इसी कोर्स में दे दी जाएगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक जय हिंद, जय भारत।